नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल village kisan में आप सभी का स्वागत है। इस video में आप देखेंगे shahtoot ki kheti किस प्रकार से किया जाता है, बीज से ग्रो करना चाहिए या कलमी द्वारा लगाना चाहिए, वो सब कुछ आप इस video में देखेंगे। फ्लावरिंग होते समय किन बातों का ज़्यादा ध्यान रखना होता है और फ्लावरिंग कब होती है, इसकी हार्वेस्टिंग कब होती है, वो सब कुछ आप इस video में देखेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें और video को लाइक करें। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, बीज से लगाने के लिए सबसे पहले आपको नर्सरी तैयार करना पड़ता है और उसके बाद जो होता है जब वो रोपने लायक हो जाता है तो वहाँ से उखाड़ करके ट्रांसप्लांट करना पड़ता है। अगर आप कलमी द्वारा लगाना चाहते हैं तो इस प्रकार से गड्ढा जो देख रहे हैं डेढ़ फीट लंबाई और डेढ़ फीट चौड़ाई में एक फीट अंदर तक इसको गड्ढा को खोद लेना चाहिए। और इसमें जो होता है कि देख रहे हैं मैं गोबर के खाद रखा हुआ हूँ, तो तीन किलो के आसपास ये जो देख रहे हैं गोबर के खाद ये मैं लिया हुआ हूँ, तो इसको मैं उस गड्ढे में डालूंगा। तो ये रोपने से जो पौधा लगाते हैं उसे पंद्रह दिन पहले आपको कर लेना है। फिर इस गोबर को इसमें जो देख रहे हैं मिट्टी को डाल करके पहले गोबर डाल देंगे, फिर इसको मिट्टी को डालेंगे। तो गोबर के डालने के बाद जो होता है जो मिट्टी हम डालेंगे तो इस मिट्टी में जो होता है हम लोग शुद्धिकरण के लिए इसमें कार्बेंडाजिम का जो पाउडर आता है उसको इस मिट्टी में मिला करके फिर जो होता है भराई करेंगे। तो सबसे पहले गोबर के जो खाद होता है उसको पहले बराबर कर देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग मिट्टी गिराने के काम इसमें करेंगे। तो ये जो मिट्टी आप देख रहे हैं इसको कार्बेंडाजिम से जो होता है शुद्धिकरण मिट्टी वो कर करके और फिर इसके बाद मिट्टी को हम गड्ढे में भर देंगे इस प्रकार से। ऐसे भरने के बाद ये जो देख रहे हैं फावड़ा से इस प्रकार से डाल दे सभी मिट्टी को, और मिट्टी जैसे कि पूरे डाल देते हैं इसमें, तब इसको मिट्टी को बराबर करके और थोड़ा से इसमें दबा दे ऊपर से, तो पैर से भी आप इस प्रकार से दबा सकते हैं। ऐसे दबा करके फिर इसमें पानी देना होता है। तो देख ले कि जितना मिट्टी इस पर पड़ने वाला है उतना मिट्टी मतलब हल्के पैर से इसको दबा करके ऐसे छोड़ दे। फिर इसमें जो होता है पानी पटाना होता है, तो पानी इसको दे करके आप छोड़ दे। फिर उसके पंद्रह दिन बाद जो क्या होता है कि यहाँ पर जो मिट्टी जब सख्त होता है, जम जाता है, तब इसके बीच में यहाँ पर जो देख रहे हैं यहाँ पे यहाँ पर पौधा हम लगाएंगे। तो उसके लिए आप जैसे कि कलमी द्वारा लगाते हैं तो उसके लिए सबसे पहले कृषि विज्ञान केंद्र या किसी अच्छे नर्सरी से पौधे लेकर के आए जो कम से कम दो फीट से लेकर के ढाई फीट तक होना चाहिए। और इस प्रकार से देख रहे हैं कि अच्छे से कृषि विज्ञान केंद्र के ये जो देख रहे हैं नर्सरी है, यहाँ से पौधे ले करके और ले आए। और फिर उसके बाद जो होता है देख ले कि पौध में कोई सा बीमारी नहीं लगा हुआ है और इसमें अगर पन्नी लगा हुआ है, नीचे से अगर पॉलीथीन लगा हुआ लिफाफे है तो इसको हटा देना चाहिए। जैसे इसमें देख रहे हैं ब्लैक कलर का, हटा करके फिर इसको लगाएं। लगाने के बाद देखेंगे जब ये बड़ा हो जाता है तो जब आप ग्राफ्टिंग वाला जो पौधा लगाते हैं तो वो दो साल के बाद वो फल देना स्टार्ट कर देती है। दो साल के बाद ही उसे फल ले, क्योंकि फल तो उससे पहले भी दे देता है ग्राफ्टिंग वाले में, क्योंकि वो उस प्रकार से बनाया ही जाता है ग्राफ्टिंग करके। तो दो साल के बाद जब इसमें फल लेते हैं तो इसका जो पौध होता है वो फल देने लायक हो जाते हैं। तो दो साल के बाद इससे पौध पौध से फल ले सकते हैं। और उसके बाद देखेंगे कि ये फरवरी के महीना से फ्लावरिंग होना स्टार्ट होता है। तो फ्लावरिंग के समय जो होता है इस पर जब फ्लावरिंग आ जाता है, अगर माहू लगता है या छोटे मोटे मक्खियाँ जो लगती है, व्हाइट वाला हो या एफिड जैसिड हो या कोई सा भी मक्खी लगता है, उसके लिए आप इमिडाक्लोप्रिड के तीन लीटर पानी में एक एम एल डाल करके इस पर स्प्रे कर सकते हैं। उसके बाद जो देखेंगे स्प्रे करेंगे तो इसको जो कीट हो गया, मक्खी होगा, वो लगना बंद होता है। और उसके जैसे फ्लावरिंग हो जाता है बिल्कुल पूरी तरीक़ा से देख रहे हैं कि फ्लावरिंग इसमें इतना हुआ कि पत्ते कम और फ्लावरिंग ज़्यादा दिख रहे हैं। उसके बाद बीस दिन के बाद इसमें फल लगना धीरे धीरे स्टार्ट होता है। तो जैसे पैंतीस से चालीस दिन का हो जाता है तो आप देखेंगे इसमें से कलर जो है धीरे धीरे चेंज होने लगता है। और ये अगर लाल कलर का होता है तो लाल, अगर सफ़ेद वाला आप प्लांट लगाते हैं तो सफ़ेद निकलता है इस प्रकार से। तो इसमें चार वैरायटी आता है, दो वैरायटी रेड का आता है और दो वैरायटी वाइट का आता है। तो जो दोनों वैरायटी में जो होता है कि एक रेड वाले जो होता है वो लंबा साइज़ का होता है, तीन इंच तक का होता है, और ये जो देख रहे हैं ये आधे इंच का है। ऐसे वाइट में भी आता है, एक जो आता है लंबा वाला वो तीन इंच का होता है और एक जो होता है वाइट वाला जो होता है वो आधे इंच का होता है इस प्रकार से, और मीठा होता है। तो जो मीठा वाला होता है उसका वैरायटी आप लगाएं तो बहुत ही अच्छा होता है। और इस प्रकार से लगाने के बाद जो देखेंगे कि जब पूरे फ्लावरिंग होने के बाद जैसे फल आ जाता है, फिर इसका पकने का अवस्था जब आता है तो उसमें जैसे रेड वाला होता है वो धीरे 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 ब्लैक होने लगेगा, काले हो जाता है। जो वाइट वाला होता है वो धीरे धीरे आप देखेंगे कि वो ब्राउन कलर से स्टार्ट होता है, फ्लावरिंग जब होता है तो हल्का हल्का होने लगता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे जो होता है वो सफ़ेद हो जाता है। और सफ़ेद होने के बाद बिल्कुल जो सफ़ेद होता है तो घुल जाता है, जब उसको आप दबाएंगे छुएंगे तो बहुत सा सॉफ्ट सॉफ्ट वो महसूस होता है। तो उसके बाद आपको पता चल जाएगी कि हार्वेस्टिंग लायक हो गया है। तो उसके बाद जो होता है हार्वेस्टिंग कर लेना होता है। और हार्वेस्टिंग इसका जो होता है मार्च के एंड से लेकर के अप्रैल के स्टार्टिंग से इसका हार्वेस्टिंग स्टार्ट होता है और अप्रैल से लेकर के मई के आधे मई तक इसका हार्वेस्टिंग आप कर सकते हैं। उसके बाद जो होता है अगर हार्वेस्टिंग नहीं करते हैं ये ऑटोमेटिक ही फिर उसके बाद गिर करके झरने लगता है, तो उससे पहले हार्वेस्टिंग कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। और इस प्रकार से जैसे कि आप करते हैं shahtoot ki kheti तो बहुत ज़्यादा उपज ले सकते हैं। अगर बीज से लगाते हैं तो एक एकड़ में जो होता है इसका आठ सौ ग्राम बीज का नर्सरी लगाए। उसके बाद जो होता है पौध से पौध की दूरी दस फीट पर रख करके फिर उसके बाद नर्सरी से उखाड़ करके फिर लगाना चाहिए। जब इसका लंबा खेती आप करते हैं, जैसे कि अभी स्टार्ट कर दिए हैं और लंबा टर्म के लिए जैसे पंद्रह साल के लिए खेती करते हैं तो इसका अंतराल थोड़ा ज़्यादा दूरी पर रख करके दस फीट पर कर सकते हैं, क्योंकि ये पंद्रह से लेकर के बीस साल तक भी आप इसका खेती ले सकते हैं इसे। उसके बाद आपको मर्जी होगा तो इसको कटाई कर सकते हैं। और इसका जो हाइट होता है, लंबाई जो होता है करीबन पच्चीस से लेकर के तीस फीट तक ये हाइट में ऊंचा होता है। और उसके बाद जो होता है लगभग ये पच्चीस साल तक इसका जो होता है पौधा लगा रहता है। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि जैसे कि आप खेती करते हैं तो ये आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपको खेती जो है वो कम टर्म के लिए करना है या लंबा टर्म के लिए करना है, उस प्रकार से इसका दूरी मेंटेन करके लगाना होता है। तो video कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं।